नमस्कार स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल हेल्ट टिप्स हिंदी में हलो दोस्तों आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल हेल्ट टिप्स हिंदी में दोस्तों आज मैं आप सब के लिए एक बहुत ही महत्वपुन टॉपिक लेके आई हूँ 99% लोग ये नहीं जानते कि बादाम को किन लोगों को भीगो कर खाने चाहिए और किन लोगों को नहीं आईए जानते हैं इसके बारे में आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाली हूँ बादाम के कुछ महत्वपून फायदे आज मैं आपको बताऊंगी किन लोगो को बादाम भीगो कर खाना चाहिए और किन लोगो को नहीं लगवग 99% लोगो को ये नहीं पता कि बादाम किस प्रकार खाने चाहिए और बादाम खाने से उन्हें क्या-क्या लाब मिलते हैं दोस्तों अक्सर आपने बहुत से लोगों को बादाम भीगो कर खाते हुए देखा है या फिर सुना होगा क्या आप जानते हैं कि किन लोगों को बादाम भीगो कर खाने चाहिए और किन लोगों को नहीं तो चलिए मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से इसकी सारी जानकारिय देती हूं दोस्तों बादम अपने असीन स्वास्तिलाव गुणों के लिए जाना जाता है और सबसे ज्यादा यह आपके यादास को तेज करने के लिए जाना जाता है बादम आवश्यक विटामिन्स और मिनरल्स जैसे की विटामिन जिंक, कैल्सियम, मैगनेशियम और ओमेगा 3 फैटी एसिड से भरपूर है इसलिए हमें बच्पन से ही बादाम खाने को कहा जाता है दोस्तो अक्सर आपने बड़े भुजुर्गों को ये कहते वे सुना होगा कि बादाम भीगो कर खाने चाहिए तो आईए जानते हैं कि वो ऐसा क्यों कहते हैं दोस्तो बादाम के तासीर गर्म होती है और इसमें विटमिन्स, मिनरल्स और प्रोटिन्स जैसे बहुत सारे पॉस्टिक तत्व पाये जाते हैं लेकिन इन सभी पॉस्टिक तत्वों को अवशोशित करने के लिए बादाम को खाने से पहले राद भर पाने में भीगोना चाहिए ऐसा इसलिए क्योंकि बादाम के भूरे रंके छिलके में टर्नीर होता है जो पोशक तत्वों के अवशोशन को रोकता है और एक रात में बादाम को पानी में भीगोने से छिलका आसानी से उतर जाता है और नट्स को पोशक तत्वों को रिया करने की अनुमति दे देता है भीगा हुआ बादाम पाचन तंतर के लिए भी बहुत अच्छा काम करता है इसमें लाइपेज नामक का एक इंजाइम होता है जो पाचन के लिए फाइदे मंद होता है इसके लावा इसके बहुत से फाइदे हैं बचन घटाने के लिए भी ये बहुत ही मददकार होता है दोस्तों बादाम बचन खटाने के लिए बहुत ही ज़्यादा फाइदे मन्ध होता है इसमें mono unsaturated fatty acid होता है जो आपकी भूप को रोकता है भीगा हुआ बादाम anti oxygen का बहुत ही अच्छा श्रोथ है ये मुक्त कणों की नुकसान से बचाता है और साथी उम्र बढ़ने की प्र स्वस्त रखने के लिए भी बहुत ही फाइदे मन्ध होता है जेनरल ऑफ मुटेशन में प्रकासित एक अध्यन के अनुसार बादाम एक बहुत ही शक्तिशाली antioxidant aging properties है LGL cholesterol के oxygen को रोखने में मदद करता है बादाम के ये कंड दिल को स्वस्त रखने और पूरे हिर्दे प्रनाली को नुकसान और oxidative stress से बचाने के लिए मदद करता है अगर आप दिल की बीमारी के किसी भी रोग से पिडित है तो स्वस्त रहने के लिए अपने आहार में भीगे बादाम को सामिल कर ले अपने आहार में बादाम को शामिल करने से आपको किसी भी प्रकार का कोई रोग नहीं होगा हाई बलड प्रेशर को बहुत एजली करता है कंट्रोल बादाम बलड प्रेशर के लिए भी बहुत अच्छा होता है जेनरल फ्री रैडिकल रिसर्च में पता चला है कि बादाम का सेवन करने से बलड में अलफा टॉको फेरोल की मात्रा बढ़ जाती है जो किसी की भी रक्त चाप को बनाए रखने के लिए महत्वपून होता है अध्यान से ये भी पता चला है कि नियमीत रूप से बादाम खाने से एक व्यक्ति का बलड प्रेशर नीचे ला जा सकता है इसलिए अगर आप हाई बलड प्रेशर के प्रेशंट है तो आपको नियमीत रूप से बादाम खाना चाहिए गरवस्त शिशु की विकास के लिए भी बहुत ही मददगार होता है भीगे हुए बादाम में फॉलिक एसिड बहुत ही जादा होता है ये पोशक तत्वक गरवे के शिशु के मस्तिस्क और नियूरोलोजिकल सिस्टम के विकास के लिए बहुत ही मददकार साबित होता है इसके इलावा जब बादाम को भीगोया जाता है तो उसे खाना और भी आसान हो जाता है गरवती महिलाओं की कमजोर पाचन किरिया के लिए ये खाना बहुत ही अच्छा होता है पाचन किरिया बनाएं बहतर भीगे हुए बादाम पाचन किरिया को बहुत ही मजबूत बना देते हैं और स्वस्त बनाए रखने मेरी मदद करते हैं जेनरल और food science में प्रकासित एक अध्यन में ये पाया गया कि भीगे कच्छे बादाम खाने से पेट जल्दी साफ होता है और protein पचाना आसान हो जाता है बादाम का छिल्का निकल जाने से उसके छिल्के में मौजूद एंजाइम अलग हो जाते हैं इस वज़े से फेट तोड़ने में मदद मिलती है बेट कालस्टरॉल को नियंत्रित करता है ऊच कैलस्टरॉल की समस्या हमारे देश में सबसे जादा और बहुत ही आम हो गई है ऊच कैलस्टरॉल हिर्दै रोग और दिल की धमनियों में रुकावत समयत कई रोगों का एक बहुत बड़ा कारण भी है इसमें बादाम आपकी बहुत ही बड़ी मदद कर सकता है दरसल बादाम आपके केलस्ट्रोल को नियमित करता है और धम्यों की सफाई करके आपको विभीन परकार के हिरदय रोगों से भी बचाता है तो चलिए दोस्तो हम जानते है कि किन लोगों को बादाम का सेवन नहीं करना चाहिए और बादाम खाने के क्या-क्या नुकसान हो सकते है दोस्तो वैसे तो बादाम खाने से कोई नुकसान नहीं है परन्तु अगर अधिक मात्रा में खाई जाए तो अवश्य ही इनके सेवन से बहुत ही जादा नुकसान हो सकता है बादाम के अतिधिक सेवन से कब्ज और पेट की सूजन हो सकती है क्योंकि इनमें उच्छे मात्रा में फाइबर मौचूध होता है दोस्तो यदि आप एक मैगनीज युक्त डायेट पे हैं और आप बादाम खाते हैं तो ये आपकी दवाओं से हस्त छेप कर सकते हैं इसका कारण ये है कि बादाम भी मैगनीज से युक्त है और शरीप में मैगनीज की उचे राशी रेचक और शदियों अंटिबायोटिक दवाओं और कुछ रक्त चाप की दवाओं के साथ हस्त छेप कर सकता है आपको अपने दैनिक आहर में केवल मैगनीज की 1.3 से लेकर 2.3 मिलिगराम की जरूरत है दोस्तो हमें विटामिन E के 15 mg की हर दिन जरूरी पढ़ती है बादाम की बड़ी मातरा में खपत से हम इस मातरा को बहुत ज़्यादा बढ़ा सकते हैं अतिरिक विटामिन E की दुस परभाव से दस्त, पेट में फुलना, दृष्टी का साफना होना, सर में दर्थ, चक्कर आना और सुस्ती ये कारण है एक औस बादाम में 14 ग्राम फैट और 163 कैलोरीज होती है यदि आप अधिक मातरा में बादाम का सेवन कर रहे हैं और इस कैलोरी को पर्याप्त मातरा में नहीं जला रहे हैं तो आपके शरीर में फैट निश्यत रूप से जमा हो जाएगा और वजन बढ़ता चला जाएगा कड़वे बादाम में हाइड्रोसाइडिक एसीड होता है जो तंत्री का तंत्र को मंदा कर सकता है सांस लेने में समस्या उत्पन कर सकता है जो घातक भी हो सकता है अधिक मातरा में बादाम खाने से आपको ऐलर्जी भी हो सकती है ये एक बहुत ही दुरलब दुस्परभाव है लेकिन कुछ लोगों ने बादाम से ऐलर्जी के लक्षन भी दिखाए हैं इसके लक्षन होंगे चतक के स्वास में कठिनाई आदी इन सब के लावा हम आपको एक खास बात बता देना चाहेंगे कि जिन लोगों को पिताशे एवं गुर्दे से सम्मनित कोई भी विकार हो कोई भी समस्या हो उन्हें बादाम का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि ऐसे में बादाम का सेवन करना उनकी समस्या को और भी बढ़ा स होगी अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें कमेंट करें अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप किसी परेशानी का हल रूण रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं दोस्तों हमारे चैनल हेल्ट टिप्स हिं दोस्तों हमारी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सस्क्राइब करना ना भूले सबी वीडियो को देखने के लिए बैल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकें